हिमाचल में बर्ब बर्शा होती थी तो हम गुज्रात में जब रहते थे तो तुरंत उनी कपड़े निकालते थे कि अब हिमाचल में बर्ब बारी हुई है तो हवा ठंडी चलेगी पांचे दिन में ठंड यहां आएगी लेकिन आप वक्त बदल चुका है भाईयो अब उत्तर प्रदेश की हवा हिमाचल में आ रही है उत्तरा खंड की हवा हिमाचल में आ रही है और दिल्ली की ताजा ताजा हवा भी तो आ रही है भाईयो भाणा देश में विकास का यूग तो है लेकिन जो इमानदारी से जीनिया चाहते हैं इमानदारी से कुछ करना चाहते हैं उन लोगों के लिए स्वरनिम यूग आया है और मेरी कोशिज है कि इमानदारी का काम बड़े इमानदारों को अवसर मिले देश इमानदारी के उपर चल पड़े इस संकल को लेकर करके हम काम कर रहे हैं और अर्भाय बहनों आज जो मैं यह दरश्श देख रहा हूं दूर दूर तक कि जहां मेरी नजर पहुंच रही है लोगी लोग है कि यह यह इमानदारी के यूग का संक्रप लेने वाले लोग मैं देख रहा हो हिमाद्चल में भी इमानदारी के यूग का इंतजार है राश्टर पदी जी आज मुझे बता रहे थे कि पहले सोच थी कि अजादी की ज़रूरत नहीं कि पहले सोच थी कि हम अंग्रेजों के साथ अंग्रेजों के राज के साथ जी सकते हैं मगर जब गांधी जी ने सक्चाई देखी